तो चलो प्यारे बच्चों, इस वाले क्वेश्चन को देखो। इसमें क्या कहा जा रहा है कि इसमें कहा जा रहा है कि एक कंसीडर the arrangement, ये फिगर दिया हुआ है, इसमें दो ब्लॉक है स्मॉल एम और कैपिटल एम के, सारे सरफेस स्मूथ है, कहीं कोई फ्रिक्शन एग्जिस्ट नहीं कर रहा। Point to be noted. If N is the normal reaction between the block and wedge, तो ये वाला जो ऊपर वाला है वो ब्लॉक है और जो नीचे वाला है ये जिसके ऊपर है ये वेज है। तो ब्लॉक और वेज के बीच जो यहाँ पे नॉर्मल लग रहा है that is the N. ये किस पे लगा रहा हूँ? स्मॉल एम पे। कौन लगाया? कैपिटल एम ने। तो एक्सेलेरेशन ऑफ कैपिटल एम इस कोऑर्डिनेट सिस्टम के अकॉर्डिंग, मतलब एक्स वाई ऐसे लेना आपको, एक्स इधर लेना, वाई ऐसे लेना, ठीक है। तो सबसे पहले आप देखोगे तो जो कैपिटल एम है सिर्फ एक ही फोर्स लगा सकता है स्मॉल एम पे, वो है नॉर्मल वर्टिकली अपवर्ड। एक्चुअली इस पे दो फोर्स तो दो लग रहे हैं स्मॉल एम पे, एम जी लग रही है, वो तो अर्थ लगा रही है ना, कैपिटल एम थोड़ी लगा रहा है। तो मैं सिर्फ कैपिटल एम का फोर्स देख रहा हूँ, ठीक है ना। अगर मैं सिर्फ कैपिटल एम का फोर्स देख रहा हूँ तो मैं ये वाला चीज़ रिप्रेजेंट किया। अब देखोगे जो स्मॉल एम है कैपिटल एम पे नॉर्मल वापस कर देगा और ये ऐसे लगाएगा, ठीक ना। कौन लगाएगा? स्मॉल एम कैपिटल एम पे। एक्चुअली जो वेज है उस पर कुल मिला के तीन फोर्स लग रहे हैं, ठीक ना। एक ग्राउंड लगाएगा, एक अर्थ लगाएगी, ये सरफेस लगाएगा जिस पे रखा हुआ, और एक ये लगाएगा that is basically N, ठीक है ना। तो ये वर्टिकल से अगर ये थीटा डिग्री है, ये थीटा है, ठीक ना, तो इस एन का जो छोटा वाला ब्लॉक लगा रहा था तो उस एन के दो कंपोनेंट हो जाएंगे, एक होगा इधर एन साइन थीटा, ठीक है ना, और एक होगा इधर एन कॉस थीटा, ठीक है। अब एन साइन थीटा को तो कोई बैलेंस नहीं करेगा क्योंकि जो ग्राउंड नॉर्मल लगाएगा इस वेज पे वो एन डैश ऊपर लगा, और जो वेट लगेगा अर्थ लगाएगी वो कैपिटल एम जी नीचे लगा, तो वर्टिकल में मोशन नहीं हो रहा, तो वर्टिकल में एन डैश बैलेंस किया होगा ग्राउंड का नॉर्मल, अर्थ का फोर्स प्लस छोटू वाला ब्लॉक उसका एन कॉस थीटा, तो वर्टिकल में मोशन नहीं हो रहा तो ये वाला। लेकिन हॉरिजेंटल में इस वाले वेज पे हॉरिजेंटल में कोई एक ही फोर्स लग रहा है और वो इस ब्लॉक को इधर एक्सेलरेट करा देगा, that is negative x axis में। तो ये ब्लॉक निगेटिव एक्स एक्सिस में जाएगा तो ये कभी सही नहीं हो सकता, तो या तो ये सही है। चलो कितने से जाएगा, एक्सेलेरेशन क्या होता है? एक्सेलेरेशन होता है फोर्स ऑफ the body और मास ऑफ the body. तो फोर्स बॉडी पे लग रहा है एन साइन थीटा और मास ऑफ the body जिस पे एक्सेलेरेशन निकालना उसका मास कैपिटल एम है, तो ये N sine theta divided by M और ये जाएगा इधर निगेटिव एक्स एक्सिस, मतलब N sine theta divided by M negative x axis, ये तो अपना जो है सी ऑप्शन सही हो जाता है। Thank you.